कि तुर्वश्का दोस्तों आज बजाज ऑटो लिमिटिट कंपनी ने अपने कौर्टर टू के रिजल्ट्स को पब्लिश कर दिया है प्राफ मतादे कंपनी के बहुत ही बड़िया रिजल्ट्स आये हैं लगबक सारे ही पैरामिटर कंपनी ग्रोथ दिखाई है कंपनी का पाने रिजल्ट की बात करें रिए क्रोड एंदर और साथा जो अर्णिग पर शेर्गी वो रूपी के अंदर है ऑलंदर हैं फिल्टिवेंटर कंपनी क vermाने 1-27050 ऐग उनने के यह वह सतयłe क्रोड्ट पर यहां पर देखें तो कब्लेगा अच्षी 272 जो दिखाई है साथ ही साथ year on year base पे भी 16% काफी अच्छी ग्रोट है आपर दिखाई है इसलिए बात करें कंपनी के operating profit की तो इस quarter में कंपनी का operating profit आ रहा है 1750 क्रोड पे का जबकि पिछले quarter में सिर्फ ये 1286 क्रोड था तो बहुत ही अच्छा quarter quarter base पे कंपनी का operating profit आया है यहां बात करें तो 36% का बहुत ही अच्छा कंपनी ने operating profit मार्जिन में ग्रोथ दिखा है इसलिए बात करें सब्टेंबर 2021 के कंपनी के operating profit की तो वो सिर्फ 1400 क्रोड था और यहां पे देखें तो year on year base पे भी काफी अच्छी 25% कंपनी ने ग्रोथ दिखाई है इसलिए बात करें कंपनी के operating profit margin की तो पिछले quarter में इस quarter में कंपनी का operating profit जो है वो एक परसंट से इंक्रीज हुआ है margin क्योंकि जोन 2022 में कंपनी का operating profit 16% था और September 2022 का जो अब रिजल्ट आया है उसमें 17% कंपनी operating profit margin maintain कर रही है इसलिए बात करें September 2021 के quarter की तो उसमें भी कंपनी का operating profit margin था वो 16% था तो year on year basis भी और quarter on quarter basis भी दोनों ही basis पे कंपनी ने एक परसंट का increment यहाँ पे अपने operating profit margin में दिखाया है इसका बात करें कंपनी की अधर income की अब इसको जो हमने include किया यह इसलिए क्या है क्योंकि September 2021 का जो quarter था उसमें आप देखे हो तो तो पिछले quarter में इस quarter company के profits में भी growth आई है चले discuss करते हैं तो अब September 2022 का जो quarter है उसमें कंपनी ने 532 क्रोड रुपे की अधर income दिखाई है और जून 2022 में कंपनी की अधर इंकम थी 320 क्रोड रुपे है अनग कंपनी का पुरान record भी देखते हैं तो 300-400-500 क्रोड के आजपस साफी ज्यादा इंक्रीज हो गए थे लेकिन अब बात करें तो यहां पर जो कंपनी का profit before tax आ रहा है इस quarter में वहारा 2203 क्रोड पे का नॉर्मल अधर income के साथ में जबकि पिछले quarter में 1534 क्रोड था और पिछले साल के September 2021 क्रोड में 2417 क्रोड था जिसमें कंपनी 1085 की अधर income द क्रोड में था और इस quarter में 203 क्रोड पे है लेकिन बात करें सेप्टेंबर 2021 क्रोड से तो उसमें 2417 क्रोड पे कंपनी का profit before tax आ रहा था तो यहां पर जो हम profit before tax या आगे जो profit देखेंगे वह quarter on quarter basis पे ही परेज करने का फायदा क्यों year on year basis देखेंगे तो company ने अधर income दिखाई थी इस विए से कंपनी के इस quarter में हमें profit वो कम होते दिखाई देंगे इसलब आतकर ने कंपनी के इस quarter के net profit की तो इस quarter company के net profit आया 1719 क्रोड पे जबकि पिछले quarter में 1130 क्रोड था और September 2021 के quarter में 2040 क्रोड था यहां पर देखें तो quarter क्रोड पर कंपनी के net profit ने बहुत ही अच्छी लगबग 50% के आसपास की जए growth दिखाई है company ने तो जैसे में बात कि थी company ने revenue भी काफी अच्छे से increase करें लगबग 2000 क्रोड पे company ने अपने revenue इंक्रीज करें और यहां पर देखें तो उसको convert भी कर पाई है पिछले quarter में इस quarter company के लगबग 600 क्रोड के आसपास company का net profit इंक्रीज हुआ है जून 2022 में 1130 क्रोड का net profit था और अब यहां पर September 2022 में 1719 क्रोड का है तो 600 क्रोड के आसपास company बहुत ही अच्छे से अपना profit इंक्रीज कर पाई है इसलब बात करें company के earning पर शेर की तो यहां देखें तो इस quarter company की earning पर शेर लगबग 60 रुपे पर शेर के आसपास आ रही है य लगए पिछले quarter में सिर्फ 40 रुपे 20 पैसी थी और September 2021 के quarter में 70 रुपे 50 पैसे के आसपास थी उसका reason हम आपको बताई चुके हैं कि वह क्यों जादा उसमें आ रही है तो यहां पर देखें तो net profit थे सेम company ने earning per share में भी 48% की काफी अच्छी ग्रोथ दिखाई है तो यह दो में आपर देखें तो मैं long time के साथ से बात करता हूं मुझे नहीं पता कि कल को market में क्या होगा इस results के बाद में या एक हफते बाद एक महीने बाद market कहा जाएगी या बजाद ओटोवाश शेर्स कहा जाएंगे लेकर बात करने अगर लॉंग टॉप कर सिफटी तो जिस भी company कर चुके हैं यह हम करना चाह रहे हैं उनके results को हमें study करते रहें जिसे में company बार में detail लॉली मिलती रहे कि company का profit कर चल रहा है company के business में ग्रोथ आ रही है नहीं आ रही है उसके base में depend करेगा कि हमें उस company साथ invest करना है या नहीं करना है या हमने किया हुए तो हमें बाहर निकल है तो अभी हम देखें तो कोई खास effect company पर नहाई दिखा रहा बलकि company के profits और earnings increase ही हो रहे है इसलिए अगर हम company के business में इंट्रेस्टेड है long term investment इंट्रेस्टेड है तो हमें बिल्कुल growth और यह जो results आते हैं वह में हर साल हर तीसरे मेने जो भी आते हैं यह समय में चेक करने अब हम बात करतें company के current share price की तो आज की दिखने करेंट शेर प्राइस है वारा है 3570 रुपे और हमने अभी पिछले हफते ही एक video detail मनाई थी बजाज auto limited के ओपर जिसमें में detail में चेक किया था कि company के profits और यह सब चीजे कैसी चल रही है कंपनी का business क्या चल रहा है और हमने company की valuation भी करनी थी और आपको दाते हैं जो 3570 रुपे पर शेर का price दा रहा है इसके साब से बिल्कुल company आज़िट में undervalued company है जैसे बात के थी electronic vehicles की विए से बहुत सार लोग जो है इन तरह कंपनियों invest करने से बच रहे हैं जो क्योंकि market के sentiments कम हो गया है P by E कम हो गया है इस विए जैसे company के share price कम हुआ है लेकि हाँ पर देखें तो हमें क्लेरी दिखाए दे रहा है कि company की earnings लगातार हर quarter में बढ़ रही है तो साथ में बात करें तो company जितना पैसा कमाती है company जितना free cash flow कमाती है उसके साब से आज की date में भी ये company एक undervalued company है और बहुत ही अच्छा time है क्यों 60% पर अविलेबल है 40% का अपने को marginal safety मिल रहा है या कहें तो उसके fair price में discount मिल रहा है तो काफी अच्छा time है और आप उस video को भी check कर सकते हैं उसमें और जाए detail देख सकते हैं अगर आपने invest किया हुआ है तो बिलकुल मेरे साब से बने रही है आने वाले time में अगर कोई भी changes होंगे चाए electronic vehicles के जैसे भी होंगे तो इतनी बीड़ी company है तो ये भी उस market को grab करने के लिए अपना काम शुरू कर चुकी है और अगर आप invest करना चा रहे हैं तो बहुत अच्छा time है अगर आप 4-5 साल या उसे ज्यादा कर time लेकर चलते हैं तो बात ही हो रही है कि आगले स साल रिसेशन आ जाएगा या या यूस में और रिसेशन शुरूओ गया है तो वो सब चीज़ें इसलिए आती है कि अच्छा investor market में एंटर कर सके और कम दावों पर कमनिया तभी मिलती है जब कोई ना कोई temporary problem चल रही होती है तो अगर हम 4-5 साल के लिए hold कर रहे हैं तो आज के लिए इतने रखते हैं थैंक्यू सो मच